ध्यान से और गौर से आपको इस पंडाल को देखना है, क्योंकि अभी बाबा बागेश्वर इस पंडाल में तो नहीं आए हैं, लेकिन लमसम लाख लोग यहाँ पहुंच गए हैं, बैठने की जगह नहीं है। और जब हमने खबर करना शुरू किया था कि एक दिन में लमसम दो से तीन लाख लोग यहाँ आएंगे, तब लगा था कि नौबतपुर के गांव में तीन लाख लोग कैसे आ सकते हैं। लेकिन जनाब दिखाइए ये तस्वीरें, वहां से लेकर वहां तक, जहां जाएंगे तहां तक, एक दो तीन, तीन पंडाले हैं यहाँ पर और सारी पंडालें भरी हुई हैं और बाबा बागेश्वर के इंतजार में सारे लोग एकदम से चुपचाप बैठे हुए हैं। बागेश्वर धाम बाबा सरकार यहाँ पर आएंगे चार साढ़े चार के करीब। आज पहला दिन है, चार दिन का हनुमंत कथा है और यहाँ पर इतने सारे लोग बैठे हैं जिनका कोई हिसाब नहीं है। एकदम चुपचाप। कई लोग सीतामढ़ी से आए हैं, कोई दरभंगा से आया है, कोई उत्तराखंड से आया है, कोई ग्रेटर नोएडा तक से आया है। लेकिन आज पटना के इस पावन धरती पर आप बिहार कह लीजिए, बाबा बागेश्वर आने वाले हैं। और देखिए पूरा दिखाइए घुमाकर ये क्या क्या दिख रहा है आपको। लोग कोई पानी बांट रहा है, कोई फ्री में खाना खिला रहा है, कोई बैठने का व्यवस्था कर रहा है, कोई चटाई दे रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। हॉस्पिटल खुला हुआ है फ्री ऑफ कॉस्ट में, जहां पर लोगों का इलाज हो रहा है। और ये सब कुछ बाबा बागेश्वर के आने के चलते हुआ है। और माहौल ऐसा है कि आपको हम क्या बताएं। पानी वाले पानी दे रहे हैं फ्री में, कई लोग यहाँ पर कैंप लगाकर हॉस्पिटल लगाए हुए हैं। और देखिए लाखों लोग कम से कम तीन चार घंटे से इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि कब बाबा बागेश्वर आएंगे, कब उनका इनको दर्शन होगा और कब बाबा बागेश्वर के मुंह से ये लोग हनुमंत कथा सुन पाएंगे। लगातार लोग आ रहे हैं। देखिए रास्ते दिखा दीजिए, ये रास्ता है पटना से आने वाला और पटना से आने वाला रास्ता ऐसा हो चुका है कि भीड़ इकट्ठा हो गई है और ये भीड़ सिर्फ और सिर्फ बाबा बागेश्वर के लिए है। वो बाबा बागेश्वर को सुनना चाहती है, वो चाहती है कि बाबा बागेश्वर आए तो कुछ बोले। और देखिए तमाम एलईडी स्क्रीन्स लगाए गए हैं, गजब का साउंड सिस्टम लगाया गया है और ये सब कुछ सिर्फ इसीलिए किया गया है ताकि जो लोग यहाँ पर आए हैं उन लोगों को परेशानी ना हो और जो भक्त आए हैं हनुमंत कथा सुनने के लिए वो हनुमंत कथा सुनकर ही जाए। बाबा बागेश्वर को कौन नहीं जानता है। कई विवाद हो गया, कई लोगों ने कहा कि हम उनको रोक कर दिखाएंगे, कई लोगों ने कहा कि हम ऐसा रोकेंगे कि पटना एयरपोर्ट पर घेराव कर लेंगे। लेकिन सुबह आठ बजे जब बाबा बागेश्वर आए तो भाजपा के सांसद मनोज तिवारी खुद गाड़ी ड्राइव करके उनको होटल ले गए। गिरिराज सिंह उनके साथ थे, रामकृपाल यादव उनके साथ थे और वो तमाम लोग जो बस इस बात के इंतजार में अभी बैठे हुए हैं कि बाबा बागेश्वर आएंगे, उनका कथा उनको सुनने का मौका मिलेगा। और सिर्फ और सिर्फ ये इंतजार इसीलिए हो रही है क्योंकि बाबा बागेश्वर का कथा होगा और उस कथा में लोग अपने अपने आराध्य को खोजेंगे। कोई किसी श्री राम को खोजेगा, कोई हनुमान को खोजेगा, कोई शिव भगवान को खोजेगा और बाबा बागेश्वर बस यहाँ बैठकर उन लोगों की जब पर्चियां खोलेंगे तो सोचिए क्या जबर माहौल बनेगा। फिर दिखा दीजिए इस पंडाल को, तीन पंडालों का निर्माण हुआ था। कई लोगों ने कहा था कि भाई साहब देख लीजिएगा पंडाल भरेगा ही नहीं। कई लोगों ने कहा था कि इतने लोग आ जाएंगे कि जगह नहीं मिलेगी। और हमको लगता है कि जो बात दूसरे लोगों ने कही थी कि इतना लोग आ जाएगा कि जगह नहीं मिलेगा, शायद सच्चाई वही है। और आज पटना के नौबतपुर का इलाका एकदम से बाबा बागेश्वर मय हो चुका है। लोग बस इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि कब बाबा बागेश्वर आएंगे, कब वो हनुमंत कथा पाठ का शुरुआत करेंगे और कब लोग चुपचाप बैठकर उनको सुनने की शुरुआत करेंगे। बाकी हम भी यही हैं, आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। ये देख रहे हैं कि लोग कितने उत्साहित हैं, ये देख रहे हैं कि लोगों के अंदर कितने प्रेम है अपने आराध्य के लिए, और ये देख रहे हैं कि बाबा बागेश्वर के इंतजार में कई घंटे लोग धूप में भी बैठने को तैयार हैं। बाकी फिर जल्दी मिलेंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।